नमस्कार, स्वागत है आपका AReal News चैनल में। आज एक मार्च है और भारतीयों का इंतज़ार अब ख़त्म हो चुका है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कोरोना के वैक्सीनेशन की। आम लोगों का टीकाकरण आज से ही शुरू हो जाएगा। देश भर में कोरोना संक्रमण के खिलाफ वैक्सीनेशन का दूसरा फेज आज से शुरू हो चुका है। इस फेज में सात साल से अधिक और 45 साल से ज़्यादा उम्र के गंभीर बीमारियों से ग्रस्त लोगों को शामिल किया जा रहा है, जिनकी उम्र 1 जनवरी 2022 को 7 साल होने वाली होगी, वे भी इस बार टीका लगवा सकेंगे। वैक्सीनेशन दोपहर तीन बजे तक चलेगा। इसके लिए को-विन 2.0 पोर्टल के साथ ही आरोग्य सेतु पर सोमवार सुबह नौ बजे से रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। अब आपके मन में कुछ सवाल उठ रहे होंगे कि आखिर कोरोना वैक्सीन लगवाने के लिए आपके पास किन-किन सर्टिफिकेट्स की नीड होगी। तो चलिए आपको बताते हैं इस वीडियो में उन सभी चीज़ों के बारे में जो आपके पास अनिवार्य रूप से होना आवश्यक है। जिन लोगों की उम्र सात साल से ज़्यादा है उन्हें रजिस्ट्रेशन और वैक्सीनेशन के वक्त आईडी कार्ड साथ रखना होगा। 45 से 60 साल के जिन लोगों को गंभीर बीमारी है उन्हें मेडिकल सर्टिफिकेट दिखाना होगा। सरकार ने इसके लिए डिक्लेरेशन फॉर्मेट के साथ इस क्राइटेरिया में आने वाली 20 बीमारियों की लिस्ट भी जारी कर दी है। इस फॉर्म को डॉक्टर से सर्टिफाई करवाना होगा। इसके अलावा भी आपके मन में कुछ ऐसे सवाल भी होंगे कि किसे लगेगी वैक्सीन, कितना पैसा चुकाना होगा। इन सभी सवालों के जवाब हम आपको इस वीडियो में समझाने की पूरी कोशिश करते हैं। नौ पॉइंट्स में वैक्सीनेशन की पूरी जानकारी अवेलेबल है, तो इस वीडियो को पूरा देखना बिल्कुल ना भूलिएगा। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कोरोना वैक्सीनेशन के इस चरण में किस किस को वैक्सीन लगने वाली है। तीसरे फेज में सात वर्ष से ज़्यादा उम्र के लोगों को वैक्सीन लगेगी। इसके साथ ही 45 से 60 वर्ष की उम्र के ऐसे लोगों को भी वैक्सीन लगेगी जो गंभीर बीमारियों से जूझ रहे हैं, जिनकी उम्र 1 जनवरी 2022 को 7 साल होने वाली होगी, वह भी टीका लगवा सकेंगे। केंद्र सरकार का आकलन है कि करीब 27 करोड़ लोग इस कैटेगरी में आते हैं। पहली डोज लेने वाला उनतीसवें दिन दूसरी डोज के लिए भी इसी पोर्टल पर बुकिंग करा सकता है, लेकिन अगर कोई लाभार्थी पहली डोज की बुकिंग रद्द करता है तो उसकी दोनों डोज की बुकिंग रद्द हो जाएगी। उसके बाद हम आपको बताते हैं दूसरी बड़ी बात। तो दूसरी बड़ी बात ये है कि आखिर कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए आपको कितना पैसा चुकाना होगा। करीब बारह हजार सरकारी अस्पतालों और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में टीका फ्री में ही लगेगा। वहीं प्राइवेट अस्पतालों में वैक्सीनेशन के लिए दो सौ पचास रुपये का भुगतान करना होगा। इसमें एक सौ पचास रुपये टीके के लिए और सौ रुपये चर्चित चार्ज होगा।
उसके बाद सवाल ये उठता है कि क्या वैक्सीन का चुनाव करने का कोई ऑप्शन रहेगा? तो इसका जवाब है नहीं। इस समय टीकाकरण अभियान में भारत बायोटेक की स्वदेशी वैक्सीन कोवैक्सीन और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की कोविशील्ड का इस्तेमाल हो रहा है। वैक्सीन का चुनाव करने की अनुमति बिल्कुल भी नहीं होगी, जो उपलब्ध रहेगी वही वैक्सीन लगवानी ही पड़ेगी। हाँ, लेकिन लोग यह चुन सकते हैं कि किस दिन वैक्सीन लगवानी है और किस सेंटर पर। इसका विकल्प उन्हें कोविन प्लेटफॉर्म पर रजिस्ट्रेशन के समय ही मिलेगा। लोग अपने घर के पास के सेक्टर पर अपॉइंटमेंट ले सकेंगे। फिलहाल सरकारी अस्पतालों और स्वास्थ्य केंद्रों में ही वैक्सीनेशन हो रहा है। ये करीब बारह हज़ार है। आयुष्मान भारत में एम्पैनल्ड अस्पताल या सी जी एच एस हॉस्पिटल भी शामिल होंगे, जो करीब बारह हज़ार हैं। इस तरह कुल चौबीस हज़ार लोकेशंस पर वैक्सीनेशन होगा। वैक्सीनेशन में भाग लेने के लिए खुद का स्मार्टफोन होना ज़रूरी नहीं है, आप किसी और के भी स्मार्टफोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक मोबाइल फ़ोन से चार अपॉइंटमेंट लिए जा सकते हैं। उसके बाद कई लोगों के मन में एक सवाल उठ रहा है, क्या रजिस्ट्रेशन के लिए अलग से ऐप डाउनलोड करना होगा? तो इसका जवाब है नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं। आप कोरोना वैक्सीनेशन में भाग लेने के लिए आरोग्य सेतु ऐप पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके लिए जल्द ही उसमें नया फीचर जुड़ने वाला है। CoWIN app के web पोर्टल C O W I N dot G O V dot in के साथ ही आई वी आर एस के कॉल सेंटर भी रजिस्ट्रेशन करेंगे। भारत के छः लाख गांवों में स्थित करीब 2.5 लाख कॉमन सर्विस सेंटर सेवा केंद्र पर भी रजिस्ट्रेशन हो पाएगा। और जब जब लोगों के मन में यह सवाल उठ रहा है कि क्या बिना रजिस्ट्रेशन के वैक्सीन हो सकेगा, तो इसका जवाब देने के लिए बिल्कुल मैं कहूँगी कि हाँ, बिना रजिस्ट्रेशन के भी वैक्सीनेशन हो सकेगा। जिस तरह ट्रेन में बिना रिजर्वेशन के भी सीट मिलती है, वैसे ही वैक्सीन भी सेंटर पर जाकर लगवा सकते हैं, पर यह तभी होगा जब वहाँ कोई वैकेंसी रहती है। यह राज्य सरकारें तय करेंगी कि किसी केंद्र की कैपेसिटी के लिहाज से ऑनलाइन और ऑफलाइन का अनुपात क्या रहेगा। जिन लोगों की उम्र 60 वर्ष या उससे ज़्यादा है, उन्हें अपना आईडी कार्ड साथ रखना होगा। रजिस्ट्रेशन और वैक्सीनेशन के वक्त भी 45 से 60 वर्ष के लोगों को सर्टिफिकेट पेश करना होगा जो साबित करे कि वह गंभीर बीमारी से जूझ रहे हैं। ये सर्टिफिकेट डॉक्टर से भरवाना पड़ेगा। तो ये थी कोविड वैक्सीनेशन से रिलेटेड सारी जानकारी। हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे कोविड वैक्सीनेशन से जुड़ी किसी भी जानकारी को जानने के लिए कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं और आगे और भी जानकारियाँ लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।